जी हाँ नमस्कार दोस्तों मैं आप सब का चीर परीचित दोस्तों पस्थेत हूं दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ महतोपून जानकारियों को ले करके जो आपकी लाइब के लिए बेहद ही जरूरी होती हैं दोस्तों अदरक अदरक एक उपयोगी औशधी है अदरक औशधी गुनों से भरपूर होती है दोस्तों अदरक का हम एक मसाला के रूप में प्रियोग करते हैं अदरक सिहत के लिए वरदान से कम नहीं होता है अदरक कई पोशक तत्तों से भरपूर होता है दोस्तों आयोडीन, विटाम इंटिवाइरल है अधरक को आप हर प्रकार से इस्तिमाल कर सकते हैं अगर वीरी वर्धक के लिए करना है तो आप ताजे अधरक का इस्तिमाल करें लेकिन अधरक के और भी बहुत सारे बेनी फिट्स हैं दोस्तों जिसके लिए आप सुके अधरक का भी इस्तिमाल कर सकते हैं भारत ही नहीं बलकि पूरे विश्व भर में लोग अधरक का प्रियोग करते हैं अधरक के गुण से परिचित हैं अधरक का इतिहास भारत में लगभग 500 साल से भी ज्यादा पूराना है दोस्तों यू कहें कि अधरक अनेक गुणों की हान है और आप इनका विभिन्य तरीकों से प्रियोग कर सकते हैं अधरक का अईरुवेद में बड़ा ही महतोपून स्थान है अधरक हर तरह के इनफेक्शन को कम करने में उपयोगी है अधरक विभिन्य तरह की बीमारियों से हमें बचाती है जैसे जुकाम सर्दी कव खासी दमा इत्यादी एक ताजा अधरक में ल कार्बो हैड्रेट तेरह प्रतिशत पाई जाती है अधरक हर प्रकार से गुनकारी है दोस्तों अधरक का सेवन करने से अर्थराइटीस साइटी का गठिया और रिल्ष की हड़ी का रोग भी दूर होता है दोस्तों तो देखा आपने कि अधरक के इस्तेमाल से आप अपने हाथ तो को ही पुष्ट कर सकते हैं दोस्तों इसके साथ साथ कई अन्य बिमारियों को भी आप अपने आप से दूर रख सकते हैं यानि कि कई बिमारियों से अपना बचाओ कर सकते हैं दोस्तों